आज हम रेबीज़ के बारे में एक जनरल इन्फॉर्मेशन देंगे। रेबीज़ यूजुअली लोगों के अंदर ये एक डाउट रहता है कि हमें कौन सा वैक्सीन कब लेना चाहिए। तो डॉग बाइट बहुत कॉमन है और लोग घरों में भी पेट डॉग्स रखते हैं, ये आजकल बड़े शहरों में काफ़ी कॉमन है। डॉग बाइट को हमने तीन कैटेगरी में डिवाइड किया हुआ है, category one, category two, category three. Category one में वो बाइट्स आते हैं, बाइट नहीं होगा, ये सिर्फ इसमें लिकिंग, लिक किया डॉग ने या एनी वाइल्ड एनिमल जो कि लिक करे, तो इसमें हम हमने सिर्फ को अच्छे तरीके से वॉश करना है सोप एंड वाटर से। कैटेगरी टू आता है जिसमें डॉग या एनी वाइल्ड एनिमल जो बाइट किया हो, स्क्रैचेस हो, नेल स्क्रैचेस भी हो, बाइट कैटेगरी टू में आता है। इसके अंदर जो ट्रीटमेंट वाला पार्ट है, सबसे पहला पार्ट तो वो उनको अच्छे से वॉश करें सोप एंड वाटर से, और इसके बाद हॉस्पिटल में जाने के बाद जो ट्रीटमेंट का पार्ट है उसमें हम एक टीटी इंजेक्शन और रेबीज के वैक्सीन्स लगते हैं। कैटेगरी थ्री जो हमारा एक्सटेंसिव डॉग बाइट है या एक्सटेंसिव वाइल्ड एनिमल बाइट, जिसमें ऊजिंग ऑफ ब्लड या मांस का टुकड़ा बाहर आ गया हो, इसको हम कैटेगरी थ्री में डालें। इसका जो पार्ट ऑफ ट्रीटमेंट है, सबसे पहला कि वुंड को अच्छे तरीके से वॉश करें, ब्लीडिंग है तो उसको ब्लीडिंग को कपड़े से बांध दें, और हॉस्पिटल जाने के बाद जो पार्ट ऑफ ट्रीटमेंट है उसमें सबसे पहला कि एक टीटी इंजेक्शन और रेबीज के वैक्सीन्स और साथ में इम्यूनोग्लोबुलिन जो कि हम सीरम भी बोलते हैं, रेबीज इम्यूनोग्लोबुलिन, ये भी दिया जाता है। जो ट्रीटमेंट के पार्ट में एक और क्वेश्चन आता है कि हमने कितने दिन और कितने वैक्सीन्स लेने हैं, तो वैक्सीन पांच वैक्सीन्स लगते हैं, zero, three, seven, fourteen and twenty eight days पर। जीरो डे हम उसको बोलते हैं जिस दिन डॉग बाइट हुआ और उस दिन वैक्सीन लगा। तो वैक्सीन लगने, फर्स्ट डोज ऑफ वैक्सीन जो लगता है उसको हम जीरो डे बोलते हैं, और उस दिन से हम तीसरा दिन, सातवां दिन, चौदहवां दिन, अट्ठाईसवां दिन काउंट करते हैं। इम्यूनोग्लोबुलिन जो दिया जाता है आपका, जो, जो कि रेबीज इम्यूनोग्लोबुलिन, आजकल डब्ल्यू एच ओ जो गाइडलाइंस है उसके अकॉर्डिंग ये है कि कैटेगरी टू और कैटेगरी थ्री इन दोनों में आपको रेबीज इम्यूनोग्लोबुलिन लगना चाहिए। जो रेबीज इम्यूनोग्लोबुलिन का दो तरीके के आते हैं, एक तो ह्यूमन रेबीज इम्यूनोग्लोबुलिन है जो कि काफ़ी कॉमन और इफ़ेक्टिव है और 20 यूनिट पर केजी बॉडी वेट के अकॉर्डिंग देते हैं। सिंगल डोज होता है ये, और मैक्सिमम वैक्सीन जो है वुंड के चारों तरफ दिया जाता है। मैक्सिमम डोज जो है 1500 यूनिट ही दिया जाता है। इम्यूनोग्लोबुलिन का देने का पर्पज़ ये होता है कि इसके इफ़ेक्ट इमीडिएटली स्टार्ट होता है, वैक्सीन का जो इफ़ेक्ट स्टार्ट होता है वो आफ्टर सेवन डेज स्टार्ट होता है। तो डॉग बाइट में सबसे पहली चीज़ वुंड को अच्छे से वॉश करें, धुलें और इमीडिएट हॉस्पिटल जाएं।